हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dushyant कुमार आपका Bharat Academy by Dushyant channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम ssc के लिए वाक्य शुद्धि करेंगे, जो आपके लिए ssc के पेपर के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, देखो वाक्य शुद्धि व्याकरण के नियमानुसार वाक्य में आई अशुद्धि को दूर कर उसे पुनः शुद्ध रूप में लिखना ही वाक्य शुद्धि कहलाता है। यानी कि हमारा कोई अशुद्ध वाक्य है, अगर हम अशुद्ध वाक्य को शुद्ध करके लिखें तो वही हमारा वाक्य शुद्धि कहलाता है। ठीक है, देखो वाक्य अशुद्ध होने से पहले भी कोई ना कोई वाक्य शुद्ध होगा, शुद्ध में ही अशुद्धि आएंगी और फिर अशुद्धि को ही हमें ठीक करके वाक्य को शुद्ध बनाना है। ठीक है, देखो अब हम आगे चलते हैं। देखो वाक्यों में सामान्यतः बारह प्रकार की अशुद्धियां पाई जाती हैं। तो वाक्यों में कितनी प्रकार की अशुद्धियां हैं हमारी? बारह। ठीक है, तो देखो ये ट्वेल्व नंबर जो है, बारह नंबर है, ये आपके लिए पेपर की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखो पहली कौन सी अशुद्धि होती है? देखो संज्ञा संबंधी अशुद्धि, यानी कि संज्ञा पर, उसमें संज्ञा को हमें सुधारना होगा। ठीक है, फिर सर्वनाम संबंधी, और फिर हमारी सर्वनाम में प्रॉब्लम होगी तो हमें सर्वनाम को ठीक करना है। विशेषण संबंधी तीसरा नंबर। ठीक है, और क्रिया संबंधी अशुद्धि होती है, क्रिया विशेषण संबंधी अशुद्धि। ठीक है, और वचन संबंधी अशुद्धियां। ठीक है, देखिए और क्वेश्चन नंबर ओ नंबर सेवन, लिंग संबंधी अशुद्धियां, कारक संबंधी, योजक संबंधी अशुद्धियां, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द संबंधी अशुद्धियां, अन्विति संबंधी अशुद्धियां और लास्ट में आपकी पदक्रम की अशुद्धियां। ठीक है, देखियो मैं आपके लिए सिर्फ बारह प्रकार की अशुद्धियां कराऊं कराऊंगा जो आपको शायद ही कोई कराए। ठीक है, देखिए पहली अशुद्धियां होती है संज्ञा संबंधी अशुद्धि। ठीक है, तो संज्ञा संबंधी, इसमें हमारी संज्ञा संज्ञा को हमें शुद्ध करना होगा। देखो उसके पिताजी अध्यापक लगे हुए हैं। देखो अध्यापक लगे हुए नहीं होते, लगी लगती तो सरकारी नौकरी है। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति एक बार अध्यापक बन जाता है तो वो अध्यापक ही होता है। ठीक है, और नौकरी लगती है सरकारी या प्राइवेट। ठीक है, तो ये इसका हमारा शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा? देखो इसमें संज्ञा को सुधारना। देखो उसके पिताजी अध्यापक हैं, तो देखो अध्यापक लगे हुए हैं, यानी कि लगे हुए नहीं है, उसके पिताजी अध्यापक हैं, तो हमारा शुद्ध रूप ये होगा। ठीक है, अब देखिए इसी टाइप में क्वेश्चन नंबर टू देखिए, यानी कि तुम अपनी प्रतिज्ञा के शब्दों पर ध्यान दो।
तुम अपनी प्रतिज्ञा के शब्दों पर ध्यान दो। देखो जब हम प्रतिज्ञा लेते हैं तो ऑलरेडी उसमें शब्द होते हैं होते हैं, तो हमें उस शब्दों को अलग से कहने की जरूरत नहीं है। तो इसमें डायरेक्ट आपका देखो अगर सुधार करोगे तो इसमें डायरेक्ट हो जाएगा तुम अपनी प्रतिज्ञा पर ध्यान दो, प्रतिज्ञा के शब्दों पर नहीं, प्रतिज्ञा पर ध्यान दो, ठीक है। देखो इसी प्रकार एग्जाम्पल नंबर थ्री देखो, इस प्रश्न का समाधान मुझे मिल गया। देखो प्रश्न का समाधान नहीं होता, समस्या का समाधान होता है हमेशा, ठीक है, और प्रश्न का उत्तर होता है, ठीक है, या तो उत्तर आएगा या आएगा हल, ठीक है, प्रश्न का हल होता है और उत्तर होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर मुझे मिल गया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट चलते हैं। देखो ये कहता दादाजी प्रातःकाल के समय नित्य घूमने जाते हैं। तो दादाजी देखो एक बात बताओ, प्रातःकाल का तो अलग ही टाइम होता है, उसमें के समय लगाने की क्या जरूरत है हमें, तो वो सिर्फ हमारा प्रातःकाल हमेशा सुबह के समय ही लगाया जाता है, वरना कोई से भी टाइम नहीं लगा जाता है। तो प्रातःकाल से ही हमें पता पड़ जाएगी कौन सा समय है। तो ये के समय जो है हमारा गलत लगाया हुआ है इसमें, तो इसका शुद्ध रूप होया है दादाजी प्रातःकाल नित्य घूमने जाते हैं, यानी कि सुबह को रोजाना घूमने जाते हैं। उसी प्रकार से देखो उसकी भाषा देवनागरी है। देखो देवनागरी भाषा थोड़ी नहीं है, आपको पता होगी देवनागरी तो एक लिपि है, तो उसकी लिपि देवनागरी है। तो ये इसी टाइप में आपको संज्ञा संबंधी अशुद्धि आएंगी जिन्हें आपको शुद्धि करके लिखना है, ठीक है। अब देखो हम सर्वनाम संबंधी अशुद्धियों पर चलेंगे, ठीक है, सर्वनाम संबंधी शुद्धि। देखो मैंने शहर जाना है, ये दे ये क्या होता है, मैंने शहर जाना है, तो अगर शहर मैं जाऊंगा या तो मुझे शहर जाना है ऐसा बोलूंगा ना मैं खुद, तो ये क्या होगा, आप ही खुद बोल के देखिए एक बार, मैंने शहर जाना है, आप ऐसे बोलते हो या ऐसे बोलोगे कि मुझे शहर जाना है, ठीक है। तो आपका देखो सर्वनाम में दिक्कत है यहाँ, देखो मैंने और मुझे, तो सर्वनाम सर्वनाम में सर्वनाम गलत है और सर्वनाम हम ठीक कर रहे हैं, तो इसी प्रकार से हमारा ये सर्वनाम आधारित अशुद्धि है, ठीक है। तो अब इसका सही बना मुझे शहर जाना है। देखो यह वही छात्र है उसको प्रधानमंत्री ने पुरस्कृत किया है, यानी कि देखो यह वही छात्र है जिसको प्रधानमंत्री ने पुरस्कृत किया है। अब देखो ये उसको क्यों लगाओगे आप, ठीक है, यह वही छात्र है जिसको प्रधानमंत्री ने पुरस्कृत किया है, तो यह उसको की जगह जिसको आता है, ठीक है। कि देखो यह वही छात्र, यानी कि कोई हमारे सामने छात्र चमक जाए कि हम कहेंगे ये तो वही छात्र है जिसको प्रधानमंत्री ने पुरस्कृत किया है, यानी कि पुरस्कार दिया है, ठीक है।
ऐसे ही चलो, देखो, मैंने तेरे को कितना समझाया, ये क्या होता है? देखो, हम किसी को भी बोलेंगे तो ऐसे नहीं बोलेंगे, देखो तेरे को हम बोलेंगे तो इस तेरे को जो है सर्वनाम हमारा गलत होता है, ठीक है? तो मैंने तुझे कितना समझाया, ठीक है? तो और ये प्रश्नवाचक है, यानी कि क्वेश्चन पूछा जा, पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो इसमें आएगा मैंने तुझे कितना समझाया, तो तेरे गलत है, तेरे की जगह आएगा तुझे, ठीक है? देखो जैसा बोओगे उसी प्रकार काटोगे। अब देखो ये तो एक कहावत भी है, बोलते नहीं जैसा बोओगे वैसा ही काटोगे, ठीक है? तो उसी प्रकार, तो इसी में देखो उसी उसी जो है ये सर्वनाम नहीं आएगा, इसमें उसी की जगह आएगा वैसा, ठीक है? देखिए एग्जाम्पल नंबर फाइव पर चलते हैं। तुम, तुमके कितने भाई हैं, ये कौन सा बात है? अगर तुम एक बात साधारण से ये पूछो, अगर तुम किसी से पूछोगे तो तुम कहोगे तुम्हारे कितने भाई हैं, ऐसे थोड़ी नहीं बोल दोगे तुमके कितने भाई हैं, तो यहाँ तुमके सर्वनाम की जगह तुम्हारे आएगा, ठीक है? तो जब हमारा ये राइट आंसर बन जाएगा तो कि तुम्हारे कितने भाई हैं, ठीक है? देखिए अब हमारी टाइप नंबर थ्री यानी कि विशेषण संबंधी अशुद्धियां, ठीक है? अब देखो विशेषण में संबंधी अशुद्धियां में तो हमें विशेषण को सुधारना होगा। देखो मोहन अच्छी अध्यापक है, देखो मोहन कौन है, मेल है फीमेल है, और वहाँ अच्छी आएगा या अच्छा आएगा, तो आप लॉजिक लगा सकते हो मोहन मेल है या फीमेल है, तो उसी के हिसाब से उसका विशेषण क्या बनेगा। देखो विशेषण में देखो मोहन अच्छी, तो विशेषण क्या आएगा, अच्छा आएगा इसका, तो मोहन अच्छा अध्यापक है, ठीक है। देखो अब महंगाई भारी मात्रा में बढ़ रही है, तो आप क्या करोगे, देखो अब महंगाई भारी मात्रा में थोड़ी नहीं बढ़ती है, महंगाई तो बहुत बढ़ गई है, ठीक है। तो अब तुम अपनी कुछ शब्द तो देखो नॉर्मल भाषा में यूज करते हो, उसे बोलकर भी रिपीट करके देख सकते हो, तो आपको उसका सही वाक्य मिल जाएगा। अब देखो आप इसी वाक्य को बोलकर देखो, अब अब महंगाई भारी मात्रा में बढ़ रही है, देखो भारी मात्रा में वो चीज़ बढ़ती है जिनका एक यानी कि जिस जिन सामान को हम तोल सकते हैं, यानी कि एक पार्टिकुलर, जैसे एक किलो चीनी, एक किलो चीनी में अगर हम दस किलो चीनी और मिलाई जाए तो उसमें कहते हैं हम भारी मात्रा में बढ़ रही है ये, यानी कि भारी मात्रा में इसमें वजन भार ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। लेकिन ऐसा महंगाई कोई ऐसी वेट नहीं है, कोई भार नहीं है, महंगाई तो एक ऐसा भाव है, तो महंगाई क्या है, एक भाव है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अब महंगाई बहुत बढ़ गई है, ठीक है। देखो नेक्स्ट चलते हैं। कामायनी सबसे उत्तमतम महाकाव्य है, तो कामा कामायनी सबसे उत्तम महाकाव्य है। देखो उत्तम, ये उत्तमतम लिख रखा है, लेकिन उत्तमतम की जगह आपका आएगा उत्तम, ठीक है। अब देखो मीठा संगीत सुनकर आनंद आ गया। अब एक बात बताइए, तो मीठा थोड़ी नहीं होता संगीत, संगीत हमेशा मधुर होता है, ठीक है। तो संगीत के लिए हम क्या लगाएंगे, मी मधुर, ठीक है। मीठा तो क्या होता है, फल होता है, मीठा होता है। और अगर बहुत सारी अन्य चीज़ होती है, लेकिन संगीत हमारा मधुर होता है, क्योंकि देखो जब हम संगीत को सुनते हैं तो हमारे मुंह में टेस्ट आता है उसका, कोई नहीं आता, ठीक है। अगर देखो मीठा है तो हमारे जीभ को स्वाद भी तो लेना चाहिए उसका, लेकिन नहीं, हमें मधुर लगता है, कानों में उसकी ध्वनि अच्छी लगती है, ठीक है। तो संगीत के लिए क्या आएगा, मधुर संगीत सुनकर आनंद आ गया, ठीक है। अब देखिएगा, विदेशी जहाज को गंभीर क्षति हुई, लेकिन अब ये गंभीर क्या होता है, तो गंभीर तो चोट होती है, ठीक है, यानी कि जो ऐसी लगने के बाद, जैसे देखो जीवित व्यक्तियों में गंभीर चोट लगती है, लेकिन जहाज कौन है, निर्जीव है, तो विदेशी जहाज को भारी क्षति हुई, यानी कि भारी नुकसान हुआ, ठीक है। अब देखो क्रिया संबंधी, अब आपकी आती है क्रिया संबंधी अशुद्धि, ठीक है। अब देखो हमें अब अब हमें क्या करना है, अब हमें क्रिया को शुद्ध करना है, ठीक है। अब देखो हम पहले करेंगे, देखो सुरेश ने अध्यापक से प्रश्न पूछा। अब आपको लगेगा इसमें दिक्कत क्या है, तो देखो सुरेश ने अध्यापिका से क्वेश्चन प्रश्न पूछा, तो सुरेश ने अध्यापिका से प्रश्न पूछा, प्रश्न किया, ठीक है। देखो अध्यापक से प्रश्न नहीं पूछे जाते, ठीक है, अध्यापक से प्रश्न किए जाते हैं, यानी कि जब कोई भी हमारा सीनियर होता है और हम उसके जूनियर हैं तो हम उससे प्रश्न करेंगे और सीनियर हमसे प्रश्न पूछेगा, ठीक है। तो सुरेश ने अध्यापिका से प्रश्न किया, ठीक है। अब देखिए पिताजी ने मुझे थप्पड़ खींचा। अब ये कौन कहता है थप्पड़ खींचा, पिताजी ने मुझे थप्पड़ मारा, तो यह खींचा की जगह, अब आपको देखो क्रिया संबंधित है, तो क्रिया हमारी है खींचा की जगह मारा आएगा, पिताजी ने मुझे थप्पड़ मारा। और ये खींचा वाली भाषा अलग लैंग्वेज में अलग यानी क्षेत्रीय भाषा हो सकती है, लेकिन शुद्ध रूप व्याकरण का पिताजी ने मुझे थप्पड़ मारा ही होगा, ठीक है। ऐसे ही देखो चलते हैं, सड़क पर दुर्घटना हुआ। देखो सड़क पर दुर्घटना हुआ क्या होता है, ठीक है, सड़क पर दुर्घटना हुई, तो यहाँ हुआ की जगह क्या आएगा, हुई, ठीक है। आपके लिए यह कार्य संभव नहीं हो सकता। देखो कार्य संभव, कार्य संभव नहीं हो सकता, तो आपके लिए यह कार्य संभव नहीं है। अब एक बात बताइए, वहां पहले ही उसने लगा दी कार्य संभव नहीं, ठीक है, नहीं हो सकता, इसमें हो सकते वाली कौन सी बात है, जब उसने कह दी कि डायरेक्ट ही संभव ही नहीं है तुम्हारे लिए, तो वहां तो हो सकता है, हो सकता में क्या आ जाएगा कि ये कार्य संभव हो भी सकता है इसके लिए, यानी कि कर भी सकता है, और यह कार्य संभव नहीं है, यानी कि यहाँ कतई इम्पॉसिबल वाली बात आ गई कि यहाँ पर ये कार्य कर ही नहीं सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं, देखो आप आज मेरे कार्यालय आओ, ठीक है, लेकिन आओ क्या होता है, देखो आप आज मेरे कार्यालय आओ, आओ नहीं लगाएंगे हम, आइए। अब हमारे घर या हम किसी को बुलाएंगे तो उसे ऐसे तो नहीं कहेंगे आओ, हम कहते हैं आइए, ठीक है, आप आज मेरे कार्यालय आइए, तो यह आओ की जगह क्या लगेगा, आइए, ठीक है। अब देखो आपकी क्रिया संबंधी, अब देखो ये क्रिया संबंधी अशुद्धि है, क्रिया विशेषण, ठीक है, क्रिया संबंधी हम कर चुके हैं, अब हमारी क्रिया विशेषण है, ठीक है। देखो पहला ही एग्जांपल लीजिए, मेरे पास केवल मात्र बीस रुपए हैं। अब एक बात बताओ, वहां उसे कंफर्म तो बीस रुपए से ही पता पड़ गई है, तो मात्र लगाने की क्या जरूरत है? जब तुम्हारे पास कंफर्म हो चुके हैं कि इतने रुपए हैं तो मात्र क्यों लगाए, ठीक है। तो वहां पर यही गलती है कि अगर कहीं भी तुम्हारी कोई संख्या दे रखी है, जैसे मात्र लगा हुआ है, ठीक है, और वहां डिजिट भी दे रखी है, तो वहां वो मात्र नहीं लगेगा। जैसे देखो मेरे पास केवल बीस रुपए है, ठीक है। देखो रमेश बड़ा घमंडी है, देखो बड़ा क्या होता है, घमंडी, घमंडी पना बड़ा छोटा कम ज्यादा होता है क्या? नहीं, ठीक है, बड़ा छोटा थोड़ा नहीं होता है। तो ये रमेश बहुत घमंडी है, तो यहाँ बड़ा की जगह क्या आएगा, बहुत आएगा, ठीक है। सड़क पर नहीं थूको, तो एक बात बताओ, सड़क पर नहीं थूको, आपको सुनने में तो ये भी वाक्य ठीक लगेगा, लेकिन नहीं, इसमें क्रिया संबंधी, क्रिया विशेषण संबंधी अशुद्धि है। देखो हम कह सकते हैं, देखो सड़क पर नहीं थूको, अब एक बात बताओ, सड़क पर मत थूको, तो आपको दोनों में से एक बात लैंग्वेज अपने उससे कंपेयर करके देखो, इसमें से आपको सरल कौन सा लग रहा है और सही कौन सा लगेगा, सड़क पर नहीं थूको या सड़क पर मत थूको। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, नहीं ना लगाकर मत थूको लगाएंगे, ठीक है। अब एक चलते हैं, देखो इस अनाथ बच्चे को थोड़े ख-, थोड़े खाना दे दो। अब ये क्या है, इस अनाथ बच्चे को थोड़ा खाना दे दो, या थोड़े थोड़ी ना आएगा, खाने के लिए हम थोड़ा ज्यादा लगाते हैं, ठीक है, तो यहाँ थोड़े की जगह थोड़ा आएगा, ठीक है, तो यहाँ एक ही मात्रा की जगह आ गई मात्रा आएगी। बारिश केवल रात में ही हो रही है। अब एक बात बताइए, जब रात हो रही है और वह केवल लगाया जा रहा है, ठीक है, ऐसे थोड़े, अब जब हमारी रात या दिन में, ठीक है, तो यहाँ केवल का तो कोई काम ही नहीं है। जब उसने बारिश, देखो बारिश केवल रात में हो रही है, तो इसके लिए हम सही वाक्य क्या बन जाएगा, बारिश रात भर हो रही है, ठीक है। अब देखिए एग्जाम्पल नंबर सिक्स पर चलते हैं। देखो रमा ने नताशा को ऊंचे से आवाज लगाई।
ऊंचे से आवाज लगाते या जोर से आवाज लगाते, अब आप ही बताइए इसमें। तो ऊंचे से की जगह जोर से आएगा, ठीक है। आवाज हमेशा जोर से लगती है, ना कि ऊंचे से। तो रमा, रमा ने नताशा को जोर से आवाज लगाई, ठीक है। तो आपकी क्रिया विशेषण संबंधी अशुद्धि समझ में आई, ठीक है। अब हम करते हैं वचन संबंधी। देखो वचन संबंधी क्या होता है, देखो महादेवी वर्मा ने अनेकों संस्मरण लिख डाले। अब देखिए अनेकों क्यों लगाएंगे हम, ठीक है। अब इसमें आपको पता होगी, देखो वचन एक वचन और बहुवचन, ठीक है। देखो अनेक ऑलरेडी अपने आप में बहुवचन होता है, तो वहां अनेकों की लगाने की हमें कोई जरूरत नहीं है। तो यहाँ आ जाएगा महादेवी वर्मा ने अनेक संस्मरण लिख डाले, तो अनेकों की जगह अनेक आएगा बस, ठीक है। पिताजी ने कागज पर हस्ताक्षर कर दिया है। देखो हस्ताक्षर कर दिए हैं, अब आप यहाँ कर दिया है की जगह क्या आएगा, कर दिए हैं, तो यही हमारी वचन संबंधी आ जाएगी, ठीक है। देखो अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री पर। तो महिलाएं बाजार जा रही थी, ठीक है। तो महिलाएं, अब एक बात बताऊं, महिलाएं में जब भी ये की मात्रा आती है तो वहां पे ए आता है, ठीक है। महिलाएं, तो ये ए आता है, ये हमारी बहुवचन की पहचान कराता है, ठीक है। देखो महिला, तुमने वचन में ये तो पढ़ा होगा, जब महिला में आगे पीछे, मतलब महिला में पीछे आ की मात्रा आती है तो हम उसमें ए लगाते हैं, ठीक है। तो वहां बन जाएगा महिलाएं, ठीक है, ये नहीं बनेगा। देखो तो यहाँ आ जाएगा महिलाएं बाजार जा रही थी। देखो यह बात सुन उसके होश उड़ गया। अब ये क्या चीज है, उड़ गया, तो होश उड़ गए, ठीक है। तो यह बात सुनकर उसके होश उड़ गए, तो हमारी कहाँ गलती इसमें, गया और गए में, ठीक है। आप नॉर्मल भाषा में बोल के सकते, बोल सकते, बोल कर देख सकते हैं कि कौन सा वाक्य सही रहेगा और कौन सा गलत रहेगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट चलते हैं। ये मेरे कहानी पढ़कर मेरा मन प्रफुल्लित हुआ। अब देखो ये कहानी पढ़कर मेरा मन प्रफुल्लित हुआ, यानी कि देखो आपको एक भाषा में ये ऐसा भी लग सकता है कि ये ऊपर वाला ही सही है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो ये नहीं, यह कहानी, ठीक है। देखो यह कहानी पढ़कर मेरा मन प्रफुल्लित हुआ, तो इसमें ये की जगह क्या आ जाएगा, इसमें ये की जगह यह आएगा, ठीक है। ऐसे ही एग्जाम्पल नंबर सिक्स, मेरे सामनों सामानों का ध्यान रखना। तो ये सामानों क्या है, मेरा, मेरे सामान का ध्यान रखना, तो ये सामानों की जगह क्या आएगी, यहाँ सामान आएगी, ठीक है। तो दोस्तों, आज हम वाक्य अशुद्धि में हमने छह टाइप करे और छह टाइप हमारे कल करेंगे सेकंड क्लास में, ठीक है। दोस्तों, अब मैं कराऊंगा तो ये क्लास थोड़ी और लंबी हो जाएगी, लेकिन मेरा मेन मोटिव है आपके लिए कम समय में ज़्यादा पढ़ाई या पढ़ना या पढ़ाना, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। Thank you all of you.